नमस्कार सभी किसान भाइयों को। किसान भाइयों, यूरिया एक ऐसी खाद है किसान भाइयों जिसको हम लोग अपनी खेती में ज़्यादा प्रयोग करते हैं और सबसे ज़्यादा बिकने वाली सूची में भी पहले नंबर पर आती है यूरिया खाद। और हम सब यूरिया फसलों में डालते हैं तो एक बड़ा हिस्सा यूरिया खाद का लॉस में चला जाता है, यानी नाइट्रोजन तत्व जो होता है इसमें या तो हवा में वाष्पन बन के उड़ जाता है या ज़मीन में लीच डाउन हो जाता है। आप लोग जान चुके होंगे कि जो पुरानी यूरिया हम लोग उपयोग में लाते थे अपनी फसलों में, उस यूरिया खाद को बदलकर भारत सरकार ने नई यूरिया गोल्ड लॉन्च कर दी है, तैयार करके। जानेंगे हम लोग इस वीडियो में नई यूरिया में क्या-क्या बदलाव किया गया है और कितने प्रतिशत में नाइट्रोजन इसमें मिलेगी और कौन से तत्व इसमें बढ़ा दिए गए हैं, कैसे खाद प्रयोग करना है, यह यूरिया कैसे काम करेगी, क्या-क्या इस खाद के फ़ायदे होंगे फसल पर और क्या रेट में यह मिलेगी। जो हम सब पहले यूरिया प्रयोग करते थे वह यूरिया जल्दी घुल जाती थी। तो किसान भाइयों, आप अगर चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास वाली घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हम लोग खेती वार्ता से जुड़े रहें। जो हम सब पहली यूरिया प्रयोग करते थे वह यूरिया जल्दी घुल जाती थी और ज़्यादा गर्म पानी में प्रयोग कर देते थे तो ज़्यादातर हिस्सा नाइट्रोजन का उड़ जाता था खेत में। अगर ज़्यादा पानी होता है और प्रयोग करते हैं तो वह यूरिया लीच डाउन भी हो जाती थी। पर यह जो नई यूरिया गोल्ड भारत सरकार ने पेश करनी है किसानों के लिए, तो इस नई यूरिया के बैग में 17% सल्फर तत्व भी मिलेगा, जो यूरिया के दानों के ऊपर ही कोटेड किया हुआ मिलेगा। जैसे पुरानी यूरिया में नीम लोपित कोटेड हम लोगों को मिलती थी, ऐसे ही सल्फर 17% में मिलेगी। अब अलग से फसलों में हम सब सल्फर तत्व को डालते थे, धान, गेहूं, गन्ना आदि फसलों में, तो हम सबको अलग से सल्फर तत्व को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे अब एक क्विंटल यूरिया में 17 किलोग्राम सल्फर भी प्राप्त होगा। इसका बहुत बड़ा फायदा है अब किसानों को होगा, क्योंकि ज़मीनों में सल्फर तत्व की कमी ज़्यादातर ही होती है और बहुत से हमारे किसान ऐसे भी थे जो अलग से सल्फर फसलों में नहीं डालते थे, उसको प्राथमिकता नहीं देते थे और कहीं ना कहीं सल्फर की कमी से वह फसलें ज़्यादा उत्पादन नहीं दे पाती थी। तो अब किसानों को खरीद खरीद कर सल्फर लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और खर्चे की भी बचत होगी किसानों के लिए। दूसरे नंबर पर इस नई यूरिया गोल्ड में ह्यूमिक एसिड भी ऐड किया गया है, जिसे फसलों का काला सोना भी कहते हैं। फसलों में ह्यूमिक एसिड तत्व के बहुत बड़े फायदे मिलते हैं किसान भाइयों, और यह नई यूरिया पुरानी यूरिया के मुकाबले बहुत धीरे-धीरे करके घुलेगी, रिलीज ये फसलों में धीरे-धीरे करके होगी, जिससे यह जल्दी लीच डाउन भी नहीं होगी और वाष्पीकरण के सहारे उड़ेगी भी नहीं, जिससे नई यूरिया के 100 में से 90% तक रिजल्ट फसलों को देखने को मिलेंगे। जो पहले यूरिया हम लोग प्रयोग करते थे तो उसके किसान भाइयों 100 में लगभग 60% ही रिजल्ट मिल पाते थे, बड़ा हिस्सा नाइट्रोजन का खराब चला जाता था। वैसे इसमें नाइट्रोजन तत्व को कम करके 37% कर दिया गया है और पुरानी यूरिया में 46 परसेंट नाइट्रोजन हमें मिलता था सिर्फ एक तत्व, लेकिन अब सैंतीस परसेंट नाइट्रोजन, सत्रह परसेंट सल्फर व कुछ मात्रा में ह्यूमिक एसिड भी मिलेगा। हमारा अपना अनुभव है कि इस नई यूरिया गोल्ड का रिजल्ट पुरानी यूरिया के मुकाबले ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। बात रही प्रयोग करने की, तो किसान भाइयों जैसे हम पुरानी यूरिया प्रयोग करते थे अपनी फसलों में, वैसे ही किसान भाइयों प्रयोग करना है। रही बात मात्रा की, वो देखेंगे कि इसका जब प्रयोग करेंगे फसलों पर रिजल्ट कैसा आता है। अगर सही आएगा तो मात्रा वही रहेगी किसान भाइयों, हम लोगों को मात्रा बढ़ाने की अभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसान भाइयों, क्योंकि इसमें सल्फर भी है, ह्यूमिक एसिड भी है, नाइट्रोजन तत्व तो है ही है। तो किसान भाइयों रेट की बात की जाए तो रेट लगभग में सेम ही रहने वाला है, जो पुरानी यूरिया का था वो नई यूरिया का रहेगा। तो इस वीडियो को दबाकर जरूर शेयर कीजिएगा, किसानों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। आने वाले वीडियो मिस ना हो जरूर देखिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।